Hello guys, welcome my channel CorrectGuru. आज मैं आपके साथ Computer का नेक्स्ट पार्ट डिस्कस करने वाला हूं। ऑलरेडी हम Computer के कई पार्ट डिस्कस कर चुके हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, Software का प्राथमिक उद्देश्य डाटा को किस में बदलना है। जो Software है उसका प्राथमिक उद्देश्य, पहला उद्देश्य डाटा को किस में बदलना है, इन्फॉर्मेशन में बदलना है। इसका राइट आंसर होगा सूचनाएं, इन्फॉर्मेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Software कोड में त्रुटियां ढूंढने की एक प्रक्रिया है। Software कोड है उसमें जो एरर ढूंढने की एक प्रक्रिया है उसको क्या कहा जाता है, डीबगिंग कहा जाता है, डीबगिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिक्स का विकास कब हुआ था? यूनिक्स का विकास 1969 के अंदर हुआ था। यूनिक्स एक प्रकार से Computer के अंदर ऑपरेटिंग System है जिसका विकास 1969 में उन्नीस सौ उनहत्तर के अंदर हुआ था। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। यूनिक्स की मुख्य भाषा क्या है? यूनिक्स है उसकी मुख्य भाषा है वो है असेंबली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Computer में काम करने के लिए किस Software का प्रयोग किया जाता है? Computer में काम करने के लिए Application Software का प्रयोग किया जाता है। Computer में काम करने के लिए Application Software का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा Software Computer के Hardware को नियंत्रित करता है? ऐसा कौन सा Software है जो Computer के Hardware को नियंत्रित करता है? तो इसका राइट आंसर होगा System Software Computer के Hardware को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपाइलर Computer की किस प्रकार की भाषा है? जो कंपाइलर है वो Computer की किस प्रकार की भाषा है? वो है निम्न स्तरीय भाषा है, जिसको निम्न स्तरीय भाषा के नाम से जाना जाता है। Computer में उपयोग के लिए बाजार में बिकने वाले प्रोग्राम को क्या कहते हैं? Software पैकेज के नाम से जाना जाता है। Computer में उपयोग के लिए बाजार में बिकने वाले प्रोग्राम को क्या कहते हैं? Software पैकेज, जिसका नाम है Software पैकेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिक्स की विशेषताएं क्या है? यूनिक्स की विशेषताएं हैं, वो विशेषताएं हैं वो केन थॉम्सन से रिलेटेड हैं। किससे हैं? केन थॉम्सन। Hardware और Software के बीच संबंध बनाने की तकनीक या सुविधा को क्या कहा जाता है? इंटरफेस कहा जाता है। Hardware और Software के बीच में जो रिलेशन बनाने की, संबंध बनाने की तकनीक, टेक्नोलॉजी को क्या कहा जाता है? उसको इंटरफेस कहा जाता है। तो ये थे Computer से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। ऑलरेडी हमने Computer से रिलेटेड कई वीडियो डिस्कस की है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें।